हेलो, वेलकम टू नीधी, इजी एंड, क्विक खाना आज मैं आपके साथ शेयर करने जारी हूँ चना का घुगनी इसको बनाना बहुत ही असान है और इसका टेस्ट बहुत लाजबाब लगता है आप मेरे इस मिथट से एक बार जरूर बनाए और फिर बार बार बनाने का मन करेगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं मैंने यहां पर लाल चना लिया है उसको मैंने रात भर भीगो के पानी में रखा था और अच्छे से मैंने फिर वापस दो लिया है इसे कम से कम आठ से दस घंटे तक इसे अच्छे से सोब करके पानी में रखना है ताकि ये फुल जाए अच्छे से यहाँ पर मैं तीन बड़े चम्मत सरसो का तेल ले रही हूँ आज मैं गुगनी बना रही हूँ सरसो के तेल में यहाँ मैंने चार प्याज को लंबे काट लिया है क्योंकि प्याज का मात्रा मैं यहाँ पर जादा ले रही हूँ यहाँ मैं तेजपत्ता ले रही हूँ साथी साथ मैंने सुखा मिर्च भी लिया है यहां मैं मिर्च पाउडर ले रही हूँ धनिया पाउडर ले रही हूँ और हल्दी पाउडर नमक यह सब आप अपने स्वाद के अनुसा डाल सकते हैं इसमें कम जादा यहां पे मैं लेंगी 10 से 15 लेसन चिल के ली हूँ साथी साथ मैंने अद्रक टुकडों में लिया हैं और मैं यहां पे ले रही हूँ जीरा थोड़े से मैंने यहां पे लॉंग लिये हैं और उसके बाद मैं ले रही हूँ यहां पे काली मिर्च बड़ी इलाईची मैंने एक ल जाना है चनी के सबजी में डालने के लिए तो सबसे पहले इसको पीस के हम पेस्ट रेडी कर लेते हैं यह देखिए हमारा मसालो का पेस्ट रेडी हो चुका है अब एक कूकर लेंगे आज मैं इसे कूकर में बना रही हूं क्योंकि कूकर में यह बहुत अच्छा गल जाता है इसमें मैं डालूंगी तेल तेल गरम हो जाने के बाद इसमें एड करेंगे प्यास साथी साथ मैं डाल दूंगी तेज पत्ता और सुखी लाल मिर्च अगर आप तीखा नहीं खाते हैं तो यहां सुखी लाल मिर्च नहीं डाल सकते हैं अब इसे अच्छे से हमें भूनना है थोड़ा ब्राउन कलर हो जाने के बाद मैं इसमें एड करूंगी चना और इसे अच्छे से मैं मिक्स करूंगी हमें चना दो से तीन मिनट तक प्याज के साथ पकाना है उसके बाद मैं डाल दूंगी नमक फ्लेम हमारा मीडियम हाइव पे है थोड़ी देर पकाने के बाद मैं इसमें डाल दूंगी पिसे हुए पेस्ट मसालों के साथी साथ सुखा मसाला जो हमने रखा था लाल मिर्च पाउडर धनिया पाउडर हल्दी पाउडर नमक तो हम पहले ही डाल चुके हैं स्वाद अनुसार अब इन सब को अच्छे से मिक्स करोंगी हमें तब तक बूनना है जब तक कि मसालों के बहुत अच्छी खुश्बूना आने लगे और इसमें से तेल ना चोड़ने लगे यह देखिए तेल चोड़ने लगा है अब हम इसमें डालेंगे आधा कटोरी पानी बस मैं हाफ कटोरी पानी डाल रही हैं क्योंकि हम मैं लो फ्लेम कर दूंगी और करीबन तीन से चार सिटी आएगा मैं गैस का फ्लेम आफ कर दूंगी और हमारा बहुत ही टेस्टी लाजवाब चना का घूगनी बनकर रेडी हो जाएगा बहुत लोग इसे चना का सबजी भी बोलते हैं आपसे रिक्वेस्ट है कि एक बार इ मुझे कमेंट में बताना न भूले थैंक यू